नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
उत्तराखंड की उत्तरकाशी टनल में फंसे 41 मजदूरों के बाहर निकलने का इंतजार पूरा देश कर रहा है, लेकिन रेस्क्यू में आ रही दिक्कत से सभी की साँसें अटकी हुई है। कभी सरिया तो कभी पत्थर उन तक पहुँचने में बाधा बन रहे हैं। इस बीच शुक्रवार 24 नवंबर को करीब सवा ग्यारह बजे फिर से ड्रिलिंग का काम शुरू हो गया। एनडीआरएफ ने मजदूरों को निकालने के लिए मॉक ड्रिल की। इससे पहले पीएमओ के पूर्व सलाहकार भास्कर खुलबे ने बताया, हम शुक्रवार सुबह ड्रिलिंग शुरू कर देंगे। ग्राउंड पेनिट्रेशन राडर अध्ययन से पता चला है कि अगले पांच मीटर में कोई रुकावट नहीं है। सैंतालीस मीटर तक पाइप पहुँच चुका है। अभी 12 से 14 मीटर खुदाई बाकी है। ड्रिलिंग के दौरान यदि कोई बाधा नहीं आती है तो आज इकतालीस मजदूरों को बाहर निकाला जा सकता है। टनल में मजदूर के फंसे होने का आज यानी 24 नवंबर को तेरहवां दिन है। उत्तर प्रदेश गोरखपुर के रहने वाले प्रवीण कुमार यादव अमेरिकी ऑगर मशीन के ऑपरेटर हैं। प्रवीण इस पूरे बचाव अभियान में लगे हैं। प्रवीण ने ही 45 मीटर अंदर पाइप में जाकर उस सरिया और स्टील पाइप को काटा था जो ड्रिलिंग में दिक्कत कर रहा था। प्रवीण ने बताया कि मैं तीन घंटे पाइप के अंदर रहा। यहाँ ऑक्सीजन की कमी थी, रिस्क भी थी, लेकिन बिना रिस्क के ये काम नहीं होता। प्रवीण ने बताया कि अब ऑगर मशीन की वर्किंग करना शुरू हो जाएगी। तकरीबन 8 से 10 मीटर पाइप को पुश करना है। यदि 6 मीटर पाइप पुश हो जाता है तो उस मिट्टी को आगे धकेल कर फंसे मजदूर तक पहुंचा जा सकता है। मेरा 14 साल का एक्सपीरियंस है, हम अंदर फंसे लोगों को निकाल लाएंगे।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।